हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Academy पर। Exam Academy के माध्यम से हम आप सभी के लिए भारत के डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से आए हुए assistant professor, एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर से रिलेटेड जो भी जॉब रिक्रूटमेंट रहता है उसका इन्फॉर्मेशन उसका इन्फॉर्मेशन हम आप सभी तक पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। तो गाइस, आज हम इस VIDEO के माध्यम से बात करने वाले हैं प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और assistant professor के पोस्ट पर आए हुए रिक्रूटमेंट के ऊपर। हम इस VIDEO में समझने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पर कौन-कौन से पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है, एप्लीकेशन फ़ीस क्या रखा गया है और फॉर्म को फिलअप करने का जो लास्ट डेट रखा गया है वो क्या है। तो इन सभी चीज़ों को डिटेल्स में समझने के लिए VIDEO में लास्ट तक बने रहें और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि ताकि आप लोगों के लिए बनाए जा रहे इस तरीके की जो भी इन्फॉर्मेशन हो वो आप तक समय पर पहुँचता रहे। तो यहाँ पर जो नोटिफिकेशन निकल कर आया हुआ है वो तमिलनाडु नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी की तरफ से निकल कर आया हुआ है। ये तमिलनाडु की एक यूनिवर्सिटी है जहाँ से 19 नवंबर 2023 को रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ था। यहाँ पर प्रोफेसर के लिए लॉ डिपार्टमेंट में दो पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। एसोसिएट प्रोफेसर के लिए यहाँ पर चार पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। वहीं assistant professor के लिए यहाँ पर छः पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। साथ ही साथ अगर आप नॉन लॉ के लिए एप्लीकेशन करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर assistant professor के लिए तीन पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है, जिसमें इकोनॉमिक्स के लिए एक पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आया हुआ है। वहीं हिस्ट्री के लिए assistant professor के पोस्ट पर एक पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आया हुआ है और इंग्लिश से assistant professor के पोस्ट के लिए एक पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। यहाँ पर जो भी पोस्ट निकल कर आए हुए हैं वो परमानेंट पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं, जिसमें अगर आप प्रोफेसर के लिए अपॉइंट किए जाते हैं तो यहाँ पर जो सैलरी आप लोगों को प्रोवाइड की जाएगी वो एकेडमिक लेवल जो यहाँ पर रहेगा 14 रहने वाला है, जिसमें आप लोगों को एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये से आपकी सैलरी स्टार्ट हो जाएगी। वहीं अगर आप एसोसिएट प्रोफेसर के लिए अपॉइंट होते हैं तो जो यहाँ पर पे स्केल रखा गया है उसमें थर्टीन ए लेवल का पे स्केल आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, जिसमें आप लोगों को एक लाख इकतीस हज़ार चार सौ रुपये से आपकी सैलरी स्टार्ट कर दी जाएगी। वहीं अगर आप प्रोफेसर के लिए लॉ डिपार्टमेंट में अपॉइंट होते हैं तो यहाँ पर जो पे स्केल रखा गया है टेन लेवल का रखा गया है और यहाँ पर पर मंथ की जो आपकी सैलरी स्टार्ट की जाएगी सत्तावन हज़ार सात सौ रुपये से स्टार्ट हो जाएगी। assistant professor नॉन लॉ के लिए जो रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं उसमें भी आप लोगों की सैलरी सत्तावन हज़ार सात सौ रुपये से ही स्टार्ट की जाएगी। बात कर लें कि यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन मांगे जा रहे हैं वो क्या हैं।
वो क्या हैं, तो उसके लिए आप लोगों को यूजीसी रेगुलेशन 2018 का जो अमेंडमेंट है उसको आपको पढ़ना होगा, जिसमें आप लोगों को इसकी जो एलिजिबिलिटी है वो मेंशन की गई है फॉर्म को फिलअप करने के लिए। यहाँ पर प्रोफेसर के लिए, एसोसिएट प्रोफेसर के लिए और assistant professor के लिए जो एलिजिबिलिटी है मेंशन की गई है। तमिलनाडु का जो नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी है उसका जो रूल्स है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आप लोगों का क्वालिफिकेशन रखा गया है। तो एक तरीके से मान लीजिए कि यहाँ पर अगर आप assistant professor के लिए फॉर्म फिलअप करते हैं तो आप लोगों के पास टीचिंग या फिर जो जिसमें आप लोगों का कम से कम पाँच रिसर्च पेपर आपने कंप्लीट किया हो तो आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। UGC नेट या फिर जेआरएफ आपका क्लियर हो फॉर्म को फिलअप करने के लिए, या फिर आपके पास PHD की डिग्री हो तो आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। इसीलिए इसी तरीके से अगर आप एसोसिएट प्रोफेसर के लिए फॉर्म फिलअप करते हैं तो यहाँ पर पाँच से आठ साल का आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए और प्रोफेसर के लिए यहाँ पर दस साल का एक्सपीरियंस मांगा जाता है। तो एप्लीकेशन का जो प्रोसेस है, जो फीस यहाँ पर रखी गई है उस पर अगर हम बात कर लें तो आप लोगों को उनके ऑफिशियल वेबसाइट T N N L U dot A C dot in पर visit करके अपना फॉर्म फिलअप करना होगा। फॉर्म फिलअप करने के बाद आप लोगों को आप लोगों को सात सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ीस पे करके इस फॉर्म को सबमिट कर देना है अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हैं। वहीं अगर आप जनरल या फिर ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हैं तो पंद्रह सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर आप लोगों को देना पड़ेगा। यहाँ पर आपकी कैटेगरीज भी मेंशन की गई है, आप जिस कैटेगरीज से हैं उस कैटेगरीज से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जो जनरल इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं उसमें आप लोगों से सेट या फिर स्लेट पास सर्टिफिकेट मांगे जा रहे हैं, अगर आप लोगों के पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर MPhil, UGC NET, PhD, SLET, SET जैसे सर्टिफिकेट मांगे गए हैं। टीचिंग रिसर्च एक्सपीरियंस आप लोगों से मांगे गए हैं या फिर कॉपीज़ ऑफ पब्लिश्ड आर्टिकल आपके पास हों इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए। तो जो भी आप लोगों के पास है यहाँ पर आप उसे अटैच कर सकते हैं। इस फॉर्म को फिलअप करने का जो लास्ट डेट रखा गया है वो 18 दिसंबर 2023 का डेट रखा गया है, तो 18 दिसंबर से पहले आप इस फॉर्म को फिलअप कर लें। तो, तो गाइस अगर आप इस परमानेंट पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसके लास्ट डेट से पहले फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो इस तरीके के और भी वीडियो आप लोगों को हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से मिलते रहते हैं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए thank you so much.